Advocate deeplegalhub में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर पति और पत्नी के बीच में समझौता हो गया है तो क्या अदालतें ऐसी वैवाहिक कार्यवाही को, आपराधिक कार्यवाही को रद्द कर सकती हैं, उनके पास अधिकार है या नहीं है। जैसे कई बार ऐसा होता है कि एक वाइफ ने अपने हस्बैंड के खिलाफ या उसकी फैमिली के खिलाफ कुछ केसेस किए होते हैं, जैसे इनमें सबसे मेन केस जो है वो चार सौ अंठानवे ए का है, डीवी एक्ट का है और डावरी का है। इस तरह की बहुत सारी कुछ ऐसी धाराएँ हैं जिनके अंतर्गत केस होता है। वैवाहिक जो केसेस होते हैं वो इन धाराओं के अंतर्गत होते हैं। तो अगर कुछ समय बाद दोनों के बीच में किस समझौता हो जाता है कुछ पॉइंट्स पर और वो दोनों एक दूसरे से म्यूचुअल कंसेंट से अगर डाइवोर्स ले लेते हैं, तो फिर इसके बाद क्या आपने अगर डाइवोर्स ले लिया है म्यूचुअल कंसेंट से तो उसके बाद अदालत कोर्ट जो है वो आपके जो केस हुआ था उसे रद्द करने में सक्षम है या नहीं है। तो इसको लेकर के अभी हाल में ही एक डिसीजन आया है जिसके बारे में आपको बताया जाएगा और साथ में इस डिसीजन की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहाँ से उसकी कॉपी निकाल भी सकते हैं। तो हमारा आज का टॉपिक है कि क्या अदालतें अगर चाहें तो वैवाहिक जो सम, वैवाहिक समझौते के आधार पर आपराधिक कार्यवाही को रद्द कर सकती हैं, इसी पर है। अगर हम देखें तो हमारे संविधान में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक आर्टिकल है, आर्टिकल 142, और हमारे सीआरपीसी का एक सेक्शन है वो है 482। इनके माध्यम से अदालतों के पास ये राइट है, उनके पास ये अधिकार है कि वे क्वेश कर सकती हैं ऐसे केसेस को। कई बार ऐसा होता है कि हम ये देखते हैं कि जब भी क्रिमिनल केस होता है तो इसमें अदा जब आप जाते हैं क्वेशिंग के लिए तो वो क्वेशिंग करने से इस आधार पर मना कर देती है कोर्ट कि कॉम्प्रोमाइज़ के आधार पर अगर आप अपने केस को वापस लेना चाहते हैं तो हम आपकी इस याचिका को स्वीकार नहीं करते हैं। कई बार ऐसा होता है। तो ऐसा ही एक केस हुआ था कर्नाटक में जिसमें, जिसका नाम है Rangappa versus state of Karnataka. इसमें भी यही हुआ कि एक वाइफ ने अपने हस्बैंड के खिलाफ केस किया था जिसमें आपराधिक धमकी का था, 503, 498A, डावरी, डीवी, इन सारे एक्ट्स में, इन सारे सेक्शंस में केस किया गया था। लेकिन जब चार्जशीट लगी थी तो जो दहेज का जो की जो धारा थी उसे निकाल दिया गया था। अब इसके बाद फिर 2011 में केस फाइल होता है और कुछ समय बाद फिर पति पत्नी के बीच में समझौता हो जाता है और जब समझौता हो जाता है तो समझौते के आधार पर वे म्यूचुअल कंसेंट से एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। अब ये जो म्यूचुअल कंसेंट से अलग होना, यहाँ पर आपको ये भी बता दें कि जब भी आप डाइवोर्स के लिए जाइए तो आप ये कोशिश करिए कि आप जो डाइवोर्स लें वो म्यूचुअल कंसेंट से लें, मतलब हस्बैंड और वाइफ एक दूसरे से समझौता कर लें, कॉम्प्रोमाइज़ कर लें कुछ बिंदुओं पर और उसके आधार पर आप डाइवोर्स ले लें। क्योंकि अगर आपका रिश्ता, यहाँ पर हम थोड़ी सी बात आपको समझाने के लिए इसलिए कर दे रहे हैं क्योंकि बहुत सारे ऐसे एक चैनल पे कमेंट आते हैं कि मैम हमने, हम अपने हस्बैंड के साथ रहना चाहते हैं, अपनी वाइफ के साथ रहना चाहते हैं, लेकिन वो हमारे साथ नहीं रहना चाहते। तो देखिए, अगर आप दोनों में से कोई भी एक पक्ष एक दूसरे के साथ नहीं रहना चाहता है तो आप एक बार कोशिश कर सकते हैं, दो बार कर सकते हैं, लेकिन इसके बाद भी अगर दूसरे पक्ष ने, दूसरा दूसरे पा, आपके पार्टनर ने ये सोच ही लिया है कि उसे आपके साथ नहीं रहना, तो आप ज़बरदस्ती उसको अपने साथ नहीं रख सकते हैं। हाँ, कानून हमारा आपको बहुत सारे ऐसे अधिकार देता है, बहुत सारी आपको बताया भी गया है एक वीडियो में, हमारा एक वीडियो है जो कि इस चैनल पर बहुत ज़्यादा वायरल भी है, उसमें बताया भी गया है कि आप अगर एक पत्नी अपने पति के साथ रहना चाहती है लेकिन पति नहीं रहना सक-, चाहता है तो वो क्या कर सकती है। तो इसके बारे में आपको पूरा डिटेल में बताया गया है कि आप अपने कानून के माध्यम से आप अपने अधिकार को आप कैसे पा सकती हैं, अपने घर को कैसे बचा सकती हैं। लेकिन एक बात और ये भी फैक्ट है कि अगर कोई भी एक पक्ष एक आ, साथ में रहना नहीं चाहता है तो आप ज़बरदस्ती उसको अपने साथ नहीं रख सकते या नहीं रख सकती हैं। अगर आपकी ज़बरदस्ती करने के बाद आपके किस तरीके की धमकी देना या केस के डर से या किसी भी ऐसी चीज़ों की वजह से अगर वो आपके साथ रह सक रहने लगता या लगती है तो भी आपके बीच में वो प्यार नहीं रह जाएगा। तो ये ज़बरदस्ती वाला रिश्ता किसी काम का नहीं होता है। तो आप ये कोशिश करिए कि अगर आपको लगता है कि आप अपने रिश्ते को आगे नहीं कंटिन्यू रख पा रहे हैं और कोई भी एक पक्ष ऐसा जो किसी वजह से अगर वो गलती, अगर आपने कोई ऐसी गलती की थी जिसकी वजह से वो आपको छोड़ना चाहता है तो एक बार ज़रूर उसे समझाने की कोशिश करें, उसे अपने पास फिर से आप ये कोशिश करें कि आपका जो रिश्ता है वो पहले की तरह हो जाए। आप उनसे माफ़ी मांगिए, आप अपनी जो भी आपकी गलतियाँ थी आप उनके लिए पश्चाताप करिए। तो उसके बाद अगर आपका रिश्ता संभल जाता है तो बहुत अच्छी बात है, आप दूसरे के अपने साथ अपने रिश्ते को कंटिन्यू करना चाहिए। लेकिन अगर आपको ये लगता है कि नहीं, हमारा रिश्ता किसी अन्य वजह से, जैसे आपके हस्बैंड का या वाइफ का आपका किसी और से अफेयर चल रहा है, इस वजह से वो आपके साथ नहीं रहना चाहता या नहीं रहना चाहती, और आपको ये लगता है कि अब आपके साथ वो नहीं रहेगा, वो उसी लड़के के साथ रहेगी या उसी लड़की के साथ रहेगी, तो वहाँ पर अगर आप बार-बार ये कोशिश करते हैं कि नहीं, आप किसी डर की वजह से आप अपने पति को या अपनी पत्नी को अपने पास ही रखें, तो ये आपका ऐसा सोचना बिल्कुल ही बेकार है, बिल्कुल ही इसमें कोई भी कहीं कोई चांस ही नहीं है। अगर आपके साथ वो रह भी लेते हैं तो आपका रिश्ता जो है वो उतना सुखमय नहीं हो पाएगा। तो अगर ऐसी कुछ भी आपके बीच में प्रॉब्लम है और आपको लगता है कि दूसरे पक्ष ने आपके डाइवोर्स का केस फाइल किया है, या फिर अगर आप करना चाहते हैं या करना चाहती हैं, तो आप ये कोशिश करें कि आप म्यूचुअल कंसेंट से लें, क्योंकि अगर आप एक तरफा अगर आप कंटेस्टेड डाइवोर्स के तरफ जाते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, तो उससे आपके अभी आपकी भी लाइफ बर्बाद होगी और जो दूसरा है उसकी भी लाइफ बर्बाद होगी। तो अगर आप म्यूचुअल कंसेंट से डाइवोर्स लेते हैं तो ठीक है, आप दोनों एक दूसरे से अलग होकर के अपनी अपनी लाइफ को फिर से आगे आप कंटिन्यू करिए और जहाँ पर आप अपने जीवन को सही तरीके से चला सकती हैं। तो ये म्यूचुअल कंसेंट की हमने थोड़ी सी बात बताई और आपके इस क्वेश्चन पर भी थोड़ा सा ये पॉइंट आपका क्लियर कर दिया कि आप ज़बरदस्ती आपने आपको क्या अपने रिश्ते को बचा करके रखना चाहिए या नहीं। तो इस केस में भी क्या हुआ कि 2011 में वाइफ ने अपने हस्बैंड के ऊपर केस किया, जिसमें बहुत सारे सेक्शंस लगे हुए थे, जिसमें से दहेज का जो केस था वो चार्जशीट में से हटा दिया गया था, जो उसमें जो पॉइंट थे वो हटा दिए गए थे, तो उसमें कोई चार्ज नहीं बना था। इसके बाद फिर दोनों के बीच में कुछ समय बाद क्या हुआ, समझौता हो गया और समझौते के माध्यम से वे दोनों एक दूसरे से म्यूचुअल कंसेंट से डाइवोर्स उन्होंने ले लिया।
अब जब म्यूचुअल कंसेंट से उन्होंने डाइवोर्स ले लिया तो उन्होंने वो गए हाई कोर्ट गए, वो पक्ष हाई कोर्ट गए और जा करके अपने मामले को क्वैश करवाना चाहा इस आधार पर कि हमारे बीच में डाइवोर्स हो चुका है म्यूचुअल कंसेंट से और इस जो आपराधिक जो केस जो दायर किए गए थे क्रिमिनल केस उसे रद्द कर दिया जाए। लेकिन अदालत ने उनकी इस याचिका को खारिज कर दिया और उसे क्वैश नहीं किया। क्वैशिंग के लिए वो गया लेकिन उसे क्वैश नहीं किया गया। तो इसके लिए उन्होंने अपील कहाँ की, क्योंकि आपका जब एक बार आप जाते हैं, आप अगर कोर्ट जा रहे हैं और वहाँ पर अगर आपकी याचिका को नामंजूर कर दिया जाता है तो फिर आप उसके लिए अपील कर सकते हैं, आपके पास अपील का अधिकार होता है। तो अपील किया उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में और जब सुप्रीम कोर्ट में अपील हुई तो सुप्रीम कोर्ट ने जब सारी चीज़ों को देखा और ये पाया कि उनके बीच में जब केस हुआ था तो इसके बाद फिर कुछ समय बाद उन दोनों के बीच में समझौता हो गया और समझौते के माध्यम से वे दोनों एक दूसरे से अलग हो गए और अब की अब जबकि जो उनकी पत्नी है उसने दूसरी शादी भी कर ली है, तो ऐसे में अदालत ने कहा कि अदालत के पास माननीय उच्च न्यायालय ने, उच्चतम न्यायालय ने कहा कि अदालत के पास ये अधिकार है जो कि हमारे आर्टिकल 142 और सेक्शन 482 के माध्यम से दिया गया है कि आप किसी भी आपराधिक याचिका को, आपराधिक केस को आप रद्द कर सकते हैं अगर उनके बीच में, अगर पार्टी के बीच में समझौता हो गया तो आप ऐसे वैवाहिक केसेस को भी, वैवाहिक मामलों को भी आप रद्द करने का अधिकार आपके पास है। और फिर इस तरीके से अगर दूसरे पक्ष ने शादी भी कर ली है और उनके बीच में म्यूचुअल कंसेंट से डाइवोर्स भी हो गया तो ऐसे केस को आगे चलाए जाने का कोई भी मतलब नहीं होता है और इस आधार पर उन्हें अपील की अनुमति दे दी। तो इसी तरीके से अगर आपके बीच में भी, चूँकि हमारे पास दो तीन बार ये क्वेश्चन आ चुका है कि मैम अगर हमारे, हमने म्यूचुअल कंसेंट से डाइवोर्स ले लिया है तो क्या ऐसे केस को हम किस तरीके से ख़त्म कर सकते हैं, तो आपके पास सबसे अच्छा तरीका है कि आप अपने केस को आप सीधे जाकर के रद्द करवा लीजिए, क्योंकि अन्य किसी माध्यम से अगर आप अपने केस को ख़त्म करते हैं, जैसा कि हमने आपको बताया भी हुआ है कि आप अगर बिना क्वैशिंग के आप किस तरीके से ख़त्म कर सकते हैं, तो वो आपके लिए बहुत, अगर कहा जाए सिंपल से भाषा में कहा जाए तो बहुत आपके लिए सेफ नहीं हो सकता है। तो आपके लिए सबसे अच्छा क्या है कि आप अपने फ्यूचर को कैसे सिक्योर कर सकते हैं, तो आपने जो केस किया है या आपकी पत्नी ने जो केस किया, आप उन्हें जाकर के क्वैश करवा लीजिए हाई कोर्ट के माध्यम से। अगर आपके साथ भी ऐसा ही हुआ है और आपके ऊपर भी कोई किस तरह का कोई केस हुआ था और आप दोनों के बीच में समझौता हो चुका है, तो आप भी अपने केस को क्वैश कराना बिल्कुल भी ना भूलें। और इसमें थोड़ा-सा ये बहुत लंबा भी प्रोसीजर नहीं रहेगा, क्योंकि आपके बीच में समझौता हो चुका है, म्यूचुअल कंसेंट से आप दोनों अलग हो चुके हैं या नहीं भी हुए हैं, अगर आप दोनों के बीच में ऐसा कोई भी समझौता हो चुका है तो आप पहले क्वैशिंग के लिए जाइए और अपने केस को आप रद्द करवा लीजिए। तो इस केस की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए, किसी भी टॉपिक पर आपको जानकारी चाहिए, अगर आपका कोई ऐसा क्वेश्चन जो कि साधारण क्वेश्चन है उसका जवाब दिया जाना कमेंट बॉक्स में संभव है, तो हम आपके क्वेश्चन का जवाब दे देंगे। और अगर आपको अपने किसी भी केस से के बारे में कोई कानूनी सलाह चाहिए तो इसके लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, उस नंबर पर आप व्हाट्सएप करते हैं तो आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी, वहाँ से आप अपॉइंटमेंट अपनी बुक करा करके हमसे आप सीधे बात कर सकते हैं।
आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। आपको किसी और टॉपिक पर अगर वीडियो चाहिए तो आप वो भी कमेंट बॉक्स में लिखिए। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ, आपको इधर कुछ दिनों से वीडियो कंटिन्यू नहीं मिल पा रहा था, लेकिन अब हमारी कोशिश रहेगी कि आपको कंटिन्यू हम दो से तीन दिन पर, हर दो तीन दिन पर हम आपको एक वीडियो आपसे आपके जो भी समस्या उससे संबंधित हम आपको दे सकें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।